जो आप कचरा देख रहे हैं ये हमारे नगर निगम की भी मेहरबानी है यहाँ पर।
चाहे कुछ भी हो, आंधी तूफान कुछ भी हो जाए, इसी घाट में माँ मनसा का विसर्जन होता है, मंजूषा का विसर्जन होता है।
ये जो कचरे का ढेर है ये कहाँ से आता है?
ये तो पूरे भागलपुर का डंप जोन चंपा नदी है।
कि नमामि गंगे के तहत पूरे भारत में जो है नदियों की सफाई का, गंगा की सफाई का ये काम चल रहा है। हम भागलपुर के चंपा नगर में मौजूद हैं और आपको यहाँ हम दिखाएंगे कि ये चंपा नदी है जिसकी प्राचीन एक पहचान रही है, अपनी धार्मिक पहचान रही है, पौराणिक पहचान रही है। और भागलपुर में जो बिहुला विषहरी की जो पूजा होती है तो उसका भी इस ये इससे जुड़ा हुआ है। और ऐसा ऐसी मान्यता है कि सती बिहुला जब बाला उनके पति विवाह के बाद जब उनके पति को सर्प ने डसा था तो उसके बाद स्वर्ग यात्रा के लिए यात्रा जो सती के द्वारा शुरू की गई थी अपने पति बाला लखेंद्र को लेके, तो इसी स्थान से की गई थी। और यह चंपा नदी है, इससे हालांकि अभी जो आप स्थिति देख पा रहे हैं तो इससे आपको ये कहीं से भी ये नहीं लग सकता है कि ये चंपा नदी है, ये चंपा नाला। और इसकी स्थिति को देख के आप देख सकते हैं यहाँ कचरे का अंबार भी है, लगा हुआ है। और नदी के जो नदी के जो पानी आप देख रहे हैं बिल्कुल पूरा काला पड़ा हुआ है और इसमें कचरे के अंबार से पूरा भरा हुआ है। और हम आपको ये बता नहीं सकते हैं कि अभी यहाँ कितनी दुर्गंध हो रही है, हमें भी काफ़ी यहाँ परेशानी हो रही है इस दुर्गंध के कारण। लेकिन इस प्राचीन और धार्मिक मान्यता के बावजूद इस जगह की जो ये स्थिति है, इसलिए हम यहाँ पहुँचे और आपको ये दिखा रहे हैं कि इस तरह की स्थिति ये है जो सती बिहुला और विषहरी पूजा से जुड़ी हुई जो आस्था का जो विषय है चंपा नदी, वो इसकी स्थिति ये है। इसके लिए प्रशासनिक स्तर पर कई बार बात की गई, लेकिन और इस वादे भी किए गए, स्मार्ट सिटी में भी की बात की गई। और अभी सबसे बड़ा जो ये मुद्दा है कि नमामि गंगे के तहत पूरे भारत में जो है नदियों की सफाई का, गंगा की सफाई का ये काम चल रहा है। और ये चंपा नदी जो है इसका एक अपना प्राचीन इतिहास है और ऐसी ऐसा कहा जाता है कि वेदों में भी इसकी चर्चा है। तो इस तमाम तरह की और भागलपुर की लोक आस्था से जुड़ी जो कथा है सती बिहुला की जो विषहरी पूजा जो है, तो उसको लेकर के यहाँ पर से लोगों की खास आस्था जुड़ी हुई है। इन तमाम उपलब्धियों के बावजूद इसके कारण इस भागलपुर चंपा नगर की एक प्राचीन पहचान रही है। और भागलपुर ये बाला लखेंद्र को सर्पदंश के कारण उनकी मौत हुई थी और उसके बाद सती बिहुला जो चांदू चांदू सौदागर की पुत्र वधू थी, उनके द्वारा यहाँ से स्वर्ग यात्रा शुरू की गई थी उनके प्राण पुनः वापस करने के लिए। और अंततः उसमें और इस, इससे एक कथा भी जुड़ी हुई है, विषहरी पूजा जो है माँ मनसा के द्वारा ऐसी मांग की गई थी।
माँ मनसा के द्वारा मांग की गई थी चांदू सौदागर से उनकी पूजा के लिए और उन्होंने यह मना कर दिया था। उसके कारण से ये उसकी पूरी लंबी कथा है, हम उस कथा में फ़िलहाल नहीं जाएंगे। फ़िलहाल हम आपको दिखा रहे हैं ये वो पवित्र नदी है जिसकी स्थिति आप देख के आप साफ अंदाज़ा लगा सकते हैं इसकी पवित्रता का कि जो वर्तमान स्थिति है वो कितने। और इसके साथ ही ये जो आप कचरा देख रहे हैं ये हमारे नगर निगम की भी मेहरबानी है। यहाँ पर इतने पवित्र स्थान पर जहाँ जिसे पर्यटन स्थान के रूप में डेवलप किया जा सकता है, जिसकी पवित्रता को देख करके इसे और बेहतर ढंग से विकसित किया जा सकता है, लोगों के आस्था को ध्यान में रख के वहाँ कचरे का अंबार लगाया जाता है। और आसपास के लोग भी यहाँ, अब इससे ये अंदाज़ा लग सकता है कितने सिंसियर होंगे। हम यहाँ जानेंगे कि क्या कुछ इसकी विशेष, इसका विशेष महत्व है। जी,
मेरा नाम हेमंत है, मैं चंपानगर निवासी हूँ। चंपा नदी की बहुत ही बड़ी महत्ता है। यहाँ अंग की उत्पत्ति ही चंपा से होती है, क्योंकि इसी क्षेत्र में, इसी नदी के तट पर दीर्घतमा ऋषि राजा बलि को मिला था और दीर्घतमा ऋषि से पांच क्षत्रज पुत्र हुए थे, जिसमें से ज्येष्ठ पुत्र अंग था। तो हम इस तरह से कह सकते हैं कि हमारी जननी है, हमारे अंग की जननी है और हमारी जननी अर्थात हमारी माँ, और उस माँ की यह गति है जिस हमारे जो मेयर पदाधिकारी या आप हम कोई भी इस नदी को जब नाला बोलते हैं तो ऐसा लगता है कि अपनी माँ को गाली दे रहे हैं। और यह नाला बनाने का काम हमारे नगर पार्षद, नगर मेयर और नगर निगम का पूरा हाथ है। ये नदी में हम लोग जब छोटे थे तो डॉल्फिन और उछलते हुए देखा करते थे, लेकिन आज तो डॉल्फिन क्या, यहाँ तो लोग भी नहीं नहाना चाहेंगे।
तो क्या इसको, इसके डेवलपमेंट के लिए कहीं कोई प्रयास हुआ या कहीं कोई आवाज़ उठाई गई हो?
आवाज़ तो कई बार उठा है चंपा नदी को लेकर के, अमेरिका तक आवाज़ चला गया है, लेकिन बस आवाज़ें कागज़ों में रही, कभी भी हमें राउंड फिगर पे नज़र नहीं आया और हमेशा कचरा से ही भरा रहा। कभी बिहुला बिसरी पूजा जब होती है तो हमारे ये गोकुल गंगा घाट है और चाहे कुछ भी हो, आंधी तूफान कुछ भी हो जाए, इसी घाट में माँ मनसा का विसर्जन होता है, मंजूषा का विसर्जन होता है। लेकिन इस घाट को सफाई कर, कराने के लिए हम लोग नगर मेयर से और नगर आयुक्त से बहुत बार अपील करते हैं कि इसमें घाट निर्माण किया जाए, बहुत दुर्गम स्थिति हो जाती है और अब तो पानी भी नहीं रहती है, तो उधर से कुछ भी सकारात्मक बातें नहीं होती, बस कागजों में हाँ कह कर रह जाता है।
ये जो कचरे का ढेर है ये कहाँ से आता है?
ये तो पूरे भागलपुर का डंप जोन चंपा नदी है। आपको पता हो कि मेगास्थनीज जब भारत आए थे तो उन्होंने अपनी पुस्तक इंडिका में लिखा है कि चंपा उस टाइम, उसके आने के टाइम में 200 मीटर चौड़ी थी। आपको देखिए कि ये 200 मीटर चौड़ी है, ये 2 मीटर भी नहीं है।
तो ये इतना पवित्र है ये स्थान, इसके बारे में जो आप जान पा रहे हैं, लेकिन अभी जो हालात हैं और जो इनके द्वारा बताया जा रहा है कि इसे कचरे का जोन बना दिया गया है, डंपिंग जोन बना दिया गया है, इसके डेवलपमेंट के लिए काम किया जाए, इसके साफ सफाई के लिए काम किया जाए, पर्यटन के रूप में भी इसे डेवलप किया जाए, धार्मिक दृष्टिकोण से भी इसे डेवलप किया जाए, तो इस इलाके का भी भला हो सकता है, न सिर्फ इस नदी का भला होगा इसके माध्यम से। और भागलपुर की जो एक पहचान है, अंग की जो पहचान चंपा नगर से है, चंपा नगरी से है, प्राचीन चंपा नगरी से है, बेला बिसहरी की पूजा से यहाँ जुड़ी हुई है, कर्णगढ़ से है, तो उस तमाम तरह की बातों को ध्यान में रख के इसे बेहतर ढंग से अगर काम किया जाए तो एक खूबसूरत जगह इसे बनाया जा सकता है, लोगों के लिए सुविधा। तो क्या प्रशासनिक स्तर पर कभी कोई आश्वासन भी मिला हो कभी कुछ?
आश्वासन तो जो भी नेता हैं आते हैं और बातें होती है तो बस आश्वासन मिलता है कि हाँ इस पर काम किया जा रहा है। जैसे कि मैरिन ड्राइव का भी ख्वाब दिखाया गया कि चंपा से बरारी पुल तक मैरिन ड्राइव बनेगी, लेकिन वो कब बनेगी, कैसे बनेगी, जब पानी ही नहीं तो मैरिन ड्राइव क्या बनेगी। और जिसमें पहले पानी आती भी थी, बाढ़ की ही पानी हो, और लेकिन अब वो पानी भी पूरी तरह से नहीं आती है, क्योंकि ओरनी डैम जब से विकसित हुआ है तो पानी यहाँ आना बहुत मुश्किल हो गया है। बस सिर्फ नाला का पानी है। इसका नाम तो अंग्रेज़ों ने टैग रखा, वो चंपा नदी पुल बना करके पुल पर टैग दे दिया नाले का, और उसका अंग्रेज़ों ने सिर्फ नाम दिया था और हमने उसे साबित कर दिया कि सच में यह नदी नहीं नाला है।
तो आप देख सकते हैं कि वो एक पुल दिखाई दे रहा है, वो चंपा नाला के नाम से भी जाना जाता है। हालांकि चंपा नदी पर बना पुल वो चंपा नदी पुल होना चाहिए, लेकिन एक पहचान बन गई है चंपा नाला की। और इसका कारण क्या है चंपा नाला कहने का, वो आप इस दृश्य से भी साफ समझ सकते हैं। बिल्कुल काला पानी है और यहाँ पर अब ये गंगा का भी जो है मार्ग वो अवरुद्ध हो चुका है सब साफ सफाई के अभाव में। अब ये पूरी तरीके से नाला बन गया और आसपास के इलाके का जो है दूर दराज से भी यहाँ पर नाले का पानी इकट्ठा होता है। इसके कारण जो है ये नदी के जगह नाला में, सचमुच में नाला में तब्दील हो चुका है, जो हम तमाम लोगों के लिए एक सोचनीय बात है। और इससे अभी भी एक अगर प्रयास किया जाए, अगर सकारात्मक प्रयास किया जाए प्रशासनिक स्तर से, सामाजिक स्तर से, तो इस स्थिति को सुधार करके भागलपुर और चंपा नगरी के जो पुराना इतिहास है, जो पुरानी पहचान है, उसको कायम किया जा सकता है। तो इसकी स्थिति को देखते हुए हम यहाँ आज पहुँचे थे और आपको ये दिखा रहे हैं। और प्रशासनिक स्तर पर सरकार और प्रशासन से, नगर निगम, तमाम लोगों से यह अपील करते हैं कि इस पर ध्यान दिया जाए, जिससे कि इसकी विरासत को संजोया जा सके और लोग की आस्था का ध्यान रखते हुए इस तमा इस इलाके के तमाम लोगों का भी भला हो सके और लोग यहाँ से जुड़ सके और हमारे जो ऐतिहासिक धरोहर है उसका भी लगातार देश विदेश के साथ तमाम जगहों पर इसका प्रचार प्रसार भी हो सके। तो अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।